अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ introduction to web service and development CS311 semester spring 2024 का assignment number 2 solution. Step by step मैंने आपको ये सारी चीज़ें समझानी है कि आपने ये असाइनमेंट किस तरह करना है, इसके लिए आपको कौन से टूल वगैरह इंस्टॉल करने होंगे और फिर आप इसको किस तरह रन करेंगे। ठीक है, तो चलिए चलते हैं अपनी असाइनमेंट की तरफ। पहले देखते हैं इनकी रिक्वायरमेंट क्या है। अच्छा, इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसमें इस असाइनमेंट को करने के लिए आपको कौन कौन से टूल चाहिए। तो इसके लिए एक तो आपके पास होना चाहिए NetBeans IDE, ठीक है, जो कि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है। और अगर आपको नहीं पता किस तरह इंस्टॉल करते हैं तो इसकी वीडियो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो आप फिर उसी तरह इंस्टॉल कर ले। और सेकंड, इस NetBeans में आपने ऐड करना है apache tomcat server, ठीक है, जो कि मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे ये एडिट है। और ये आपने किस तरह ऐड करना है इसकी वीडियो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपने इंस्टॉल करनी है, एक है apache tomcat और दूसरा NetBeans। अच्छा, अब नेक्स्ट हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। तो रिक्वायरमेंट हमारे पास है, यहाँ पे हमारे पास है एक form.html। तो इसमें आपको एक इनकम्प्लीट फॉर्म दिया है और इसको आपने कंप्लीट करना है। और दूसरा हमारे पास है सर्वलेट क्लास का कोड, तो इस सर्वलेट क्लास के कोड को भी आपने कंप्लीट करना है। ठीक है, तो ये दो हमारे टास्क हैं। अच्छा, और इसमें आपने क्या करना है, ये जो हमारे पास है फॉर्म, असल में फॉर्म में आपने डेटा एंटर करना है। ठीक है, डेटा एंटर करने के बाद आपका जो दूसरा है माई रिजल्ट जावा, तो ये आपका है सर्वलेट क्लास। और इसमें आपने क्या करना है, इसमें आपने करना है एक, इसमें आपने कैलकुलेट करना है पिक्टोरियल और दूसरा आपने कैलकुलेट करना है स्क्वायर। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपने डाउनलोड करनी है। वैसे अगर मैं आपको दिखाऊँ ना किस तरह ये वर्क कर रहा है, मैंने ऑलरेडी ये सोल्यूशन बनाया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो ये हमारे पास है HTML form। इसमें हमने क्या करना है, डेटा एंटर करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ 100 और उसके बाद अगर मैं करता हूँ रिजल्ट, ठीक है, तो नीचे हमारे पास जो दूसरा है सर्वलेट क्लास। अब यहाँ पर ये जो कैलकुलेशन है, ठीक है, ये कैलकुलेशन हमारा कहाँ पे हो रहा है, ये हो रहा है हमारा जो सर्वलेट क्लास है, ठीक है, उसमें हो रहा है। और यहाँ पे 100 का स्क्वायर होगा 1000 और पिक्टोरियल मेरे ख्याल में ये गलत आ रहा है, तो अगर मैं इसका पिक्टोरियल निकालूँ दोबारा, हाँ अब सही आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया 36 का स्क्वायर और नीचे हमारे पास है फैक्टोरियल। अच्छा, स्क्वायर रूट नहीं, हमने इसका निकालना है स्क्वायर, सॉरी। तो ये हमारे पास हो गया 36 का स्क्वायर और ये इसका हो गया फैक्टोरियल, ठीक है। तो इस तरह आपके पास ये रिजल्ट आना चाहिए। अच्छा, अब नेक्स्ट अब चलते हैं अपनी रिक्वायरमेंट की तरफ, ठीक है, अपने प्रोजेक्ट की तरफ कि आपने ये प्रोजेक्ट किस तरह क्रिएट करना है। ओके, तो जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इसके लिए आपके पास एक होना चाहिए नेटबीन, जो कि हमारे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है। नेटबीन इंस्टॉल होने के बाद और इसमें सर्वर ऐड करने के बाद, ठीक है, उसके बाद आपने आना है इधर फाइल, उसके बाद है प्रोजेक्ट, न्यू प्रोजेक्ट, उसके बाद यहाँ पे जावा विद आंट के अंदर हमारे पास है जावा वेब, इसको आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। और अगर आपका ये प्रोजेक्ट क्रिएट नहीं हो रहा तो हमारे पास एक दूसरा चॉइस होता है, ठीक है, जो कि हमारे पास होता है जावा विद माविन। तो आप जावा विद माविन फिर वेब एप्लीकेशन ये भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा जावा विद आंट, फिर उसके बाद है जावा वेब और इसमें हमने क्या सेलेक्ट करना है, वेब एप्लीकेशन। ओके, उसके बाद करना है नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपने अपनी एप्लीकेशन का नेम देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी नेम दे सकते हो। ओके, उसके बाद आपने करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मेरे पास आ रहा है अपाचे टूमकैट R2Me, तो इसको आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। और ये आप तब सेलेक्ट करेंगे कर सकते हो जब आपके पास ऑलरेडी सर्वर ऐड होगा। ओके, उसके बाद आपने करना है ऐड, और ऐड के बाद, ठीक है, यहाँ पे हमने सेलेक्ट करना है अपाचे टूमकैट। ओके, उसके बाद करना है नेक्स्ट, और यहाँ पे अच्छा मैंने भी डिलीट किया था ना, तो उस वजह से ये आ रहा है। तो आपने डाउनलोड करना है इंटरनेट से अपाचे टूमकैट। डाउनलोड करने के बाद जहाँ पे भी आपने रखा होगा अपना अपाचे टूमकैट, तो अभी मैंने यहाँ रखा है सी में, और इसके बाद यहाँ पे हमारे पास है अपाचे टूमकैट, और उसके बाद हमने क्या करना है, ओपन पे क्लिक करना है। वैसे ये लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूँगा। ओके, उसके बाद आपने यहाँ पे देने हैं पासवर्ड ABCD 1234, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी पासवर्ड और यूज़र नेम वगैरह दे सकते हो।
अच्छा, अगर आपका सर्वर ऐड नहीं है ना ऑलरेडी तो इसी तरह आप ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर आपका है ऑलरेडी ऐड तो अगर मैं यहाँ पे दोबारा आता हूँ तो यहाँ पे करता हूँ नेक्स्ट, नेक्स्ट के बाद यहाँ पे हमारा ऑलरेडी है apache tomcat auto में, तो अगर अब मैं यहाँ पे करता हूँ नेक्स्ट और नेक्स्ट के बाद अभी यहाँ पे आपने कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना, ठीक है, आपने जस्ट फिनिश करना है। ओके, फिनिश करने के बाद आपका ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ लेफ्ट साइड पे आपका प्रोजेक्ट डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आपने किस तरह रन करना है, राइट क्लिक, उसके बाद है रन, और आपका जो भी सिलेक्टेड ब्राउज़र होगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास कौन सा है सिलेक्टेड, तो इसी में आपका ये ओपन हो जाएगा। राइट क्लिक, उसके बाद है रन, और इसी ब्राउज़र में आपका ये प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं कुछ और लिखता हूँ, ओके, तो ये हमारा इंडेक्स पेज से आ रहा है। अब इसमें हमने क्या करना है, हमारे पास जो है ऑलरेडी हमारी रिक्वायरमेंट में ये कोड है, ठीक है, इसको हमने कंप्लीट करना है। तो कंट्रोल C, आपने आना है इधर और डायरेक्ट इधर आपने पेस्ट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है एक्शन, और एक्शन में हमारे पास हमारा जो सर्वलेट क्लास है उसका URL हमने यहाँ पे देना है, ठीक है। तो ये हमारे सर्वलेट क्लास का URL, और मेथड हमारे पास या तो गेट होता है या पोस्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम करेंगे पोस्ट, ओके। और नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास जो है इनपुट टाइप, इसको हमने क्या करना है, नंबर। अच्छा, अब नेक्स्ट हमारे पास है फॉर्म, तो इस फॉर्म टैग को हमने क्लोजिंग टैग लगाना है, ठीक है। तो ऊपर हमने दो एट्रीब्यूट लेने हैं, एक हमारे पास होगा एक्शन, एक्शन में हमारा URL, दूसरा हमारे पास है मेथड। तो मेथड हमारे पास होता है पोस्ट या गेट, ओके। तो ये फॉर्म हमारा हो गया कंप्लीट। अब नेक्स्ट हमने ये माई रिजल्ट जो क्लास है, ठीक है, इसको कंप्लीट करना है आगे। अब मैं पहले आपको ये रन करके दिखाता हूँ। अच्छा, अब यहाँ पे ये एक्स्ट्रा टेक्स्ट आ रहा है, ठीक है, तो इसको डिलीट करते हैं।
ओके, अब यहाँ पे आ रहा है एंटर नंबर। अगर अब मैं यहाँ पे नंबर एंटर करता हूँ 100 और मैं करता हूँ रिज़ल्ट, तो इस तरह एक एरर आएगा, ठीक है। और ये एरर है 404 not found. इसका मतलब है हमने अब तक ये सर्वलेट क्रिएट नहीं किया, ठीक है। ये not found आ रहा है। तो यहाँ पे ये जो है माई रिजल्ट सेट, इसको करना है ये वाला URL, Ctrl C copy, और उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है सोर्स पैकेज। सोर्स पैकेज के अंदर आपने क्रिएट करना है न्यू, न्यू के बाद आपने क्रिएट करना है सर्वलेट, और सर्वलेट में आपने ये सेम URL देना है, ठीक है। इसमें आपने मिस्टेक नहीं करना, क्योंकि फिर वो अगर आप गलत URL enter करेंगे ना तो आपको एरर आएगा और हो सकता है आपका इतना एक्सपीरियंस ना हो, फिर आपको मसला हो सकता है। तो इसलिए आप चीज़ें कॉपी पेस्ट करो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा रिजल्ट, हमारा सर्वलेट क्लास। और अब हम करेंगे नेक्स्ट। अब इधर आपका जो है add information to deployment descriptor, तो ये आपने लाजमी क्लिक करना है, ठीक है। ये हो गया चेक। उसके बाद आपने करना है फिनिश, ठीक है। और उसके बाद अच्छा, अब अगर मैं दोबारा इसको करता हूँ रिफ्रेश और इसमें कोई भी वैल्यू एंटर करता हूँ और रिज़ल्ट, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो हमारा जो माई रिज़ल्ट क्लास था, ठीक है, सर्वलेट, वो यहाँ पे अभी ओपन हो रहा है, लेकिन इसमें हमें कुछ शो नहीं हो रहा, ठीक है। अब अगर मैं इसमें कुछ ऐड करूँ, ठीक है, तो अभी आप देख सकते हो। अच्छा, जब आप सर्वलेट क्रिएट करते हो तो आपके पास इधर डिफरेंट टाइप के मेथड आपको मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि एक हमारे पास होता है प्रोसेस रिक्वेस्ट, तो ये हमारे पास अगर आप यहाँ पे हमारे पास ये जो है पाम, इसके अंदर अगर आप बेशक पोस्ट यूज़ करो या गेट यूज़ करो, ठीक है। और इधर ये जो हमारे पास है प्रोसेस रिक्वेस्ट मेथड, ये हमारे पास दोनों का डाटा एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो अच्छा, और नेक्स्ट हमारे पास है do get. अगर आप उधर गेट यूज़ करते हो तो हमारे पास ये वाला मेथड कॉल होगा, ठीक है। इसमें हमारे ये सारा डाटा पैच होगा। और एक हमारे पास है do post, अगर आप उधर do post use करते हो तो इधर हमारे पास इस मेथड में डाटा पैच होगा, ठीक है। तो बस ये सिंपल सा डिफरेंस है। और आगे अगर आपकी जो रिक्वायरमेंट फाइल है, ठीक है, इसमें यहाँ पे इन्होंने कौन सा मेथड यूज़ किया है, do post. तो अभी हमने क्या करना है, हमारा जो सारा कोड है, ठीक है, हमने लिखना है यहाँ पे इस do post के अंदर, ठीक है, इसके अंदर हमने लिखना है। और ऊपर ये जो हमारे पास है out.println, अगर आप सर्वलेट में HTML का डाटा प्रिंट करना चाहते हो, ठीक है, या अपना कोई HTML page बनाना चाहते हो जिसमें हेडिंग और टाइटल और बिल्कुल सेम उसी तरह आपकी इंटरफेस बनाना चाहते हो, तो फिर आप इस तरह out.println में ये HTML tag use कर सकते हो, ठीक है। तो ये सर्वलेट में HTML tag use करने का तरीका है। और हमारे पास जो स्क्वायर और दूसरा हमारे पास है पिक्टोरियल का लॉजिक, ये अभी हमने ये सारा लॉजिक लिखना है इस do post के अंदर, ओके। और लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो हमारे पास ये out.println supported नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि इसको ये पहले इनिशियलाइज़ किया है इसका क्लास यूज़ करके और इसको इनिशियलाइज़ किया हुआ है ऑलरेडी। तो यहाँ पे हमारे पास है print writer out is equal to response dot get writer, और इस क्लास को हम नीचे भी यूज़ करेंगे अब, ठीक है। तो तभी हम यहाँ पे अपना HTML का काम कर सकते हैं। अच्छा, ये हमारे पास है रिजल्ट, तो और दूसरा हमारे पास है रिस्पॉन्स, ठीक है। अब यहाँ पे हम अपना HTML code लिख सकते हैं, ठीक है। किस तरह करेंगे मैं बताता हूँ। और लास्ट में अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है कि आपने एक्सेप्शन हैंडल करने के लिए भी कोड लिखना है। तो अगर आपने एक्सेप्शन हैंडल करना है, जावा में एक्सेप्शन हम हैंडल करते हैं ट्राई कैच में, तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा ट्राई कैच। अच्छा, अब इसमें ना ये जो हमारे पास ट्राई कैच का ब्लॉक है, इसमें एक हमारे पास है ट्राई और दूसरा हमारे पास है कैच। ट्राई के अंदर हम अपना एग्जीक्यूटिबल कोड लिखते हैं और कैच के अंदर अगर हमारे पास कोई एक्सेप्शन आता है तो उस केस में ये हमारा चलेगा फिर, ओके। और ट्राई के अंदर हमारा लॉजिक होगा। अच्छा, तो अब सबसे पहले हम अपना हमारा जो फॉर्म है, ठीक है, वहाँ से डाटा पैच करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा फॉर्म है माई रिजल्ट, ठीक है, इसमें ये हमारा एक्शन एट्रीब्यूट और यहाँ पे हमारा URL है सर्वलेट क्लास का, और नीचे हमारे पास एक इनपुट टाइप है और इनपुट टाइप हमारा है नंबर, ठीक है। तो अब इसी को हमने पैच करना है, कंट्रोल C, इधर ये जो है हमारा नंबर, इसको हमने पैच करके आगे वो सारा काम लगाना है फिर। अच्छा, अब यहाँ पे मैंने ओपन किया है प्रोसेस रिक्वेस्ट मेथड। मैं पहले ये सारा लॉजिक इधर लिखता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ से डाटा पैच करना ईजी है, फिर ये सारा कोड उधर पेस्ट करेंगे। ओके, तो अब अगर यहाँ पे हम डाटा पैच करेंगे तो इधर हमारा जो है नंबर, बेशक यहाँ पे हम नंबर यूज़ करें या पासवर्ड यूज़ करें, टेक्स्ट, ईमेल वगैरह जो भी यूज़ करें, लेकिन ये हमारे पास स्ट्रिंग में होता है और इसको हमें यहाँ पे इंटीजर में पहले कन्वर्ट करना होगा। तो हमारे पास है int num is equal to integer dot parse, और डाटा पैच करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर, और पैरामीटर हमारा क्या है, num। Okay, उधर एक बार कंफर्म करते हैं। अच्छा, इधर हमारे पास है नेम, ठीक है, तो इस नेम को हमने टारगेट करना है और नेम हमारे पास है NUM, control C control V, और इसको एक बार कंसोल में देखते हैं, ठीक है, ताकि कंफर्म हो जाए। ठीक है, तो आप नीचे देख सकते हो हमारे पास क्या आया 11। तो 11 असल में हमारा यहाँ पे हमने जो डाटा एंटर किया था अपने फॉर्म में, तो ये यहाँ पर इस फॉर्म के इस टेक्स्ट फील्ड से आया। अच्छा, अभी हम अपना नेक्स्ट कैलकुलेशन करते हैं स्क्वायर के लिए और फैक्टोरियल के लिए। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, स्क्वायर, ठीक है, तो इधर हम लेंगे x square is equal to, और स्क्वायर हमारे पास क्या होता है, नंबर ज़रबी नंबर, ठीक है, कंट्रोल सी, और इसको अगर हम कंसोल में देखें अब इसको एक बार देखते हैं, 10 ज़रब 10 हमारे पास क्या होना चाहिए, 100। तो नीचे हमारे पास 100 आ गया। अच्छा, अब नेक्स्ट हमने कैलकुलेट करना है पिक्टोरियल। ओके, और पिक्टोरियल को कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है लॉन्ग, ठीक है, और ये हमारे पास एक वेरिएबल हो गया पिक्टोरियल, इसको हमने इनिशियलाइज़ किया 1 से पहले। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है एक for loop, for int I is equal to 1 I less than, और ये हमारे पास होगा नंबर I plus plus, और पिक्टोरियल हमारे पास क्या होगा, हाँ पिक्टोरियल हमारे पास होगा मल्टीप्लाई किसके साथ, आई के साथ। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे आपको पिक्टोरियल का रिजल्ट दिखाऊं तो पिक्टोरियल हमारे पास होगा, ओके, नीचे हमारे पास आ रहा है पिक्टोरियल और ये हमारे पास क्या है, स्क्वायर। ओके, तो ये कैलकुलेशन हमारे पास हो गया कंप्लीट। अब इसको हमने यहाँ पे हमारे पास ये जो ब्राउज़र है, ठीक है, ब्राउज़र में इसका आउटपुट दिखाना है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि अगर आपने ब्राउज़र में इस तरह का डाटा दिखाना है तो आप out.println में HTML tag का यूज़ करके आउटपुट दिखा सकते हो। हाँ, लेकिन पहले यहाँ पे ये जो हमारा कोड है इसको हम लिखेंगे ट्राई कैच के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो कोड है इसको हमने लिखा है ट्राई कैच के अंदर। अब यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास है ट्राई, तो अब अगर हमारे कोड में कोई मसला नहीं है तो हमारा ये ट्राई वाला कोड चलेगा, ठीक है, ये वाला एग्जीक्यूट होगा ये ब्लॉक। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है कैच, तो कैच में हमेशा वो कोड एग्जीक्यूट होता है अगर फॉर एग्जांपल आपके पास कोई एक्सेप्शन आता है, जैसे कि यहाँ पे एक हमारे पास है नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन, अगर आपने कोई गलत नंबर वगैरह एंटर किया है तो आपका ये एक्सेप्शन एग्जीक्यूट होगा। ओके, और दूसरा हमारे पास है एक्सेप्शन, ये जो एक्सेप्शन ये है हमारे पास यूनिवर्सल एक्सेप्शन। अगर आपके पास किसी किस्म की भी एक्सेप्शन आती है, ठीक है, कोई मसला एरर आता है तो उस केस में आपका ये वाला ब्लॉक चलेगा। और लास्ट में हमारे पास है फाइनल, तो फाइनल ब्लॉक हमारे पास हमेशा चलता है। और नीचे है आउट डॉट क्लोज, तो इसमें यहाँ पे इस आउट को क्लोज किया है। अच्छा, अब ऊपर हमारे पास क्या है, इधर ट्राई के अंदर हो गया हमारा सारा लॉजिक। अब ये जो नीचे हमारे पास है, ठीक है, यहाँ पे एक हमारे पास है जैसे कि इधर हमारे पास है HTML, ठीक है, कंट्रोल C, और इसको हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे। और लास्ट में इधर हमारे पास क्या है, बॉडी और HTML closing tag, इसको भी हम यहाँ पे रखेंगे। अब अगर इसके अंदर हम कुछ भी लिखते हैं तो हमारा ये यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं करता हूँ P और यहाँ पे क्लोजिंग P, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हमारा वो पैराग्राफ शो हो रहा है। अच्छा, अब इसमें हमने क्या दिखाना है, इसमें हमने सबसे पहले दिखाना है हमारी जो ओरिजिनल वैल्यू है नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम आएंगे और इधर हमने क्या करना है, नंबर और इसको प्लस के साथ करेंगे कंकटिनेट। अच्छा, पहले इस p को कंकटिनेट करते हैं। ओके, ये हो गया हमारा p, और p के बाद अच्छा इसमें ओके, अब यहाँ पे हमने एक और वैल्यू कंकटिनेट करनी है। अब इसमें हमारा क्या होगा, हमारा वो ओरिजिनल वैल्यू यहाँ पे होगी। ओके, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। 10, तो नंबर हमारे पास क्या है 10। अब अगर मैं इसका स्क्वायर रूट निकालूं, ओके, तो स्क्वायर रूट भी मैं आपको दिखाता हूँ, स्क्वायर, और इधर हम क्या करेंगे, स्क्वायर। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है पिक्टोरियल, कंट्रोल सी, और ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया नंबर, और एक हमारे पास है स्क्वायर, एक हमारे पास है पिक्टोरियल। ओके, और इसके अलावा अगर आपने ऊपर कोई हेडिंग वगैरह लगानी है तो बेशक आप इधर कोई हेडिंग भी लगा लो, H1 और H1 closing tag. Okay, इसके अलावा अगर आपने सेंटर करना है वगैरह तो सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे लगा सकते हो। ठीक है, अब इसको मैं अगर करूँ एग्जीक्यूट, ठीक है, तो ये रहा आपका CS311 assignment number 2 complete solution. और इसमें अगर आपको कोई भी इशू आ रहा है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर गाइड करने की कोशिश करूँगा। अच्छा, अब नेक्स्ट यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको बोला था, ठीक है, कि इसको आपने फिर नीचे रखना है ये सारा कोड, कंट्रोल X, और ये हमारा यहाँ पे होगा ये सारा कोड।